Good morning, my mother teachers and my dear friends. Today I am going to tell you the importance of Hindi language, Hindi भाशा का मेहत्वर. Hindi भाशा का इतियास लगबख 1000 वर्ष पुराना माना गया है. संस्क्रित भारत की सबसे प्राचीन भाशा है, जिसे हम आर्डे भाशा या देव भाशा भी कहते हैं. ऐसा माना गया है कि भारत की हिंदी भाशा का जन्म संस्क्रित की ही कोग से हुआ है. भारतेंद्रु हरीशंद्री वाश दे फादर ओफ मोडन हिंदी लिट्वेचर और हिंदी ट्रियेचर. Due to its vast number of speakers, हिंदी is considered as the fourth most spoken language in the world. Behind the languages, Chinese, Spanish and English. In the constitution of India, हिंदी has been declared as an official language in the union in the article number 343. हिंदी दिवस is celebrated on 14th September every year. और अब मैं आपको एक अवीता सुनाने जा रही हूँ जिसका नाम है. 14 सितंबर का दिन है कुछ खास तो चलो शुरू करते हैं. चाहे हो कश्वीर या कन्या कुमारी, हिंदी है भाशा बहुत प्यारी. भारत देश में सबसे जगा बुली जाती, विदेश में भी पाई है इसने ख्याती. हिंदी में चुपी है साहित की फुल्वारी, इसले तो हिंदी है जन जन की दुलारी. 14 सितंबर का दिन है कुछ खास, क्यूंकि हिंदी दिवस है आज. Hindi language is a global language and that is why the foreigners show their interest in understanding the rich culture of India and that is why many other countries many other countries made educational centers to encourage Indian languages. Hindi language is a technical language. Because of Hindi language, there are so many employment opportunities opened. Sanskrit की एक लड़ली बेती है ये हिंदी, बेहनों को साथ लेकर चलती है ये हिंदी, सुन्दर है, मनोरम है, मीथी है, अनूठी है ये हिंदी. भारत माता के माते की बिंदी, गर्व से कव हमारी राजबाशा हिंदी. जय हिंद, जय भारत, घर में रहें, सुरक्षित रहें, धन्यवाद.